अस्सलाम वालेकुम। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको MS office के बारे में बताऊंगा। MS office में Microsoft office word के बारे में हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और मैं आपको कोर्स के बेसिक्स के बारे में बताऊंगा। तो जल्दी से हम यहाँ से microsoft word को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। और ये जो microsoft word है ये मेरे पास 2019 वर्जन है, ठीक है। तो यहाँ से ये मैंने इसको ओपन कर लिया है। तो आप सबसे पहले इसकी बेसिक लेआउट के बारे में देख लेते हैं कि ये यहाँ से ये वाला जो सेक्शन है, यहाँ से हम डिफरेंट अपने फ़ॉन्ट्स वगैरह को चेंज कर सकते हैं और यहाँ से हम फ़ॉन्ट साइज़ को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से आप शॉर्टकट्स भी देख सकते हैं कि आप इन शॉर्टकट्स के ज़रिए भी अपने जो टेक्स्ट होगा उनके साइज़ को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप साइज़ को बड़ा कर सकते हैं, यहाँ से कम कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ से आप सिंटैक्स केस, मतलब कि आप जो भी आपका एक टेक्स्ट गिवन है उसको आप उनकी जो अपीयरेंस है वो चेंज कर सकते हैं। लाइक अगर आपको सेंटेंस केस चाहिए तो सेंटेंस केस से कर सकते हैं। अगर आपको तमाम लेटर्स लो चाहिए, लोअर केस में चाहिए तो आप यहाँ से वो क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको तमाम लेटर अपर केस में चाहिए तो आप अपर केस में उन तमाम लेटर्स को कन्वर्ट कर सकते हैं। और मैं यहाँ से सिंपली यहाँ से मैं कोई ना कोई एक ये मेरे पास एक ये एक टेक्स्ट है, इसको मैं सिंपली यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो अब यहाँ से मैं देख सकते हैं कि अब मैंने इसको सिलेक्ट किया, यहाँ से मैं इसके डिफरेंट ये टाइम जो भी हमारे पास ये डिफरेंट फ़ॉन्ट्स आ रहे हैं तो यहाँ से मैं इसके फ़ॉन्ट्स को चेंज कर सकता हूँ। तो let's suppose मैं यहाँ पे कैलिब्री फ़ॉन्ट्स को रख लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से हम इसके साइज़ को कम या छोटा कर सकते हैं, ठीक है, कम या बड़ा कर सकते हैं साइज़ को। तो let's suppose यहाँ से मैं 14 साइज़ कर सकता हूँ। और यहाँ पे ये जो बटन्स हैं तो हम यहाँ से भी इसके साइज़ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। Let's suppose अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से ये साइज़ का कम हो जाएगा और यहाँ पे अगर क्लिक करता हूँ तो इसका साइज़ मैनुअली बड़ा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो अगर मुझे ये फ़िक्रा जो है, मतलब ये जो सेंटेंस है, ये मुझे एक सेंटेंस केस में चाहिए, लाइक इसका फर्स्ट word कैपिटल हो और बाकी word स्मॉल हो, तो यहाँ से मैं अगर क्लिक करूँगा तो ये ऑलरेडी सेंटेंस केस में है तो इसमें कोई चेंजिंग नहीं आएगी। लेकिन अगर मैं लोअर केस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उनके तमाम जितने भी लेटर्स हैं वो तमाम लोअर केस में चेंज हो चुके हैं। उसके बाद अगर मैं अपर केस पे क्लिक करता हूँ तो जितने भी लेटर्स हैं तो तमाम अपर केस में चेंज हो चुके हैं। उसके बाद एक और ऑप्शन है कि कैपिटलाइज ईच word के तमाम हर जो word होगा पूरे सेंटेंस में उसका जो फर्स्ट लेटर होगा वो कैपिटलाइज हो जाएगा। आप यहाँ पे ये देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ एक और ऑप्शन है टॉगल केस कि उसका जो सबसे फर्स्ट लेटर होगा वो स्मॉल केस में चला जाएगा और बाकी जो होंगे वो कैपिटल केस में चले जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं सेंटेंस केस ही कर देता हूँ।
उसके बाद देख सकते हैं अगर आप let's suppose आपने ये एक टेक्स्ट यहाँ पे कहीं किसी भी वेबसाइट से ला के यहाँ पे आपने वो टेक्स्ट को पेस्ट किया है, ठीक है। लेकिन कई मरतबा ऐसा होता है कि डिफरेंट वेबसाइट्स के जो फ़ॉन्ट्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, तो ठीक है। तो आपने उन तमाम जितना भी आपने टेक्स्ट सेलेक्ट किया हुआ है उसको बेसिक फ़ॉन्ट में लाने के लिए, लाइक कैलबरी फ़ॉन्ट में लाने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियर are formatting के मतलब उसके ऊपर जितने भी जो भी तमाम किस्म के फ़ॉन्ट्स लगे होंगे ना, मतलब वो ख़त्म हो जाएंगे और उसका जो डिफ़ॉल्ट साइज़ होगा वो 11 हो जाएगा। अब let's suppose मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो वो जो मेरे पास टेक्स्ट आ गया वो बिल्कुल ही एकदम नॉर्मल साइज़ में आ चुका है कि कैलबरी 11, ठीक है। तो उसके बाद आप यहाँ से अब इस बटन पर क्लिक करने के बाद इस टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, या आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल बी से भी अपने जो भी टेक्स्ट को चाहिए आप उसको बोल्ड कर सकते हैं। अब let's suppose यहाँ से मुझे नेटवर्क केबल्स को बोल्ड करना है तो मैं यहाँ से बी के बटन पर क्लिक करूँगा तो वो यहाँ पर मेरे पास टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा। उसके बाद अगर मुझे वो टेक्स्ट इटैलिक करना है, मतलब थोड़ा सा टेढ़ा टेक्स्ट चाहिए, तो मैं यहाँ पे अगर इटैलिक पे क्लिक करूँगा तो वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वो मेरा फ़ॉन्ट जो टेक्स्ट मैंने सेलेक्ट किया हुआ है वो मेरे पास इटैलिक हो चुका है। और अगर मुझे चाहिए कि मैं इस टेक्स्ट को इस तरह हाईलाइट करूँ कि इसके नीचे का अंडरलाइन शो हो जाए तो मैं यहाँ से इस पर क्लिक कर सकता हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि वो टेक्स्ट के ऊपर मतलब सेंटर में अंडरलाइन हो तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। और उसके बाद अब कई मरतबा इस तरह होता है केमिस्ट्री के लिए या मैथमेटिक्स के लिए फार्मूलाज होते हैं, तो फार्मूलाज में कुछ फार्मूलाज बिलो जा रहे होते हैं, कुछ अप जा रहे होते हैं। अब let's suppose मेरे पास फार्मूला होता है x की पावर 2, ठीक है। अब यहाँ से x की पावर 2 ये कम शो हो रहा है, x2 ज़्यादा शो हो रहा है। तो अगर अब मैं इसको पावर बनाने के लिए 2 को, तो मैं यहाँ पे ये वाले पे क्लिक करूँगा, ठीक है। सुपर स्क्रिप्ट इसे कहते हैं, इसकी कंट्रोल कीबोर्ड शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट प्लस, ठीक है। तो यहाँ से ये मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ से आप ये देख सकते हैं कि वो एक x2 एक फार्मूला टाइप में बन चुका है, ठीक है। तो अगर इस ये जो 2 वाला जो है मैं इसको कंट्रोल जी से अंडू कर लेता हूँ। तो अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो 2 है ये x के लो में आए तो उसे हम सबस्क्रिप्ट कहेंगे। तो उसके लिए हमें कंट्रोल और उसकी जो शॉर्टकट की है हमारे पास वो है कंट्रोल प्लस, ठीक है। तो अब यहाँ से मैं क्या करूँगा, कंट्रोल प्लस यहाँ पे इक्वल का बटन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो शॉर्टकट है वो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। तो अगर मैं चाहता हूँ कि ये मेरा जो सिलेक्ट टेक्स्ट है ये सब स्क्रिप्ट में कन्वर्ट हो जाए तो मैं इसके ऊपर सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करूँगा तो वो उसके लोअर एंड पे चला जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ से कंट्रोल जी से अंडू कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ये डिफरेंट टेक्स्ट के लिए अगर आपने इसको टेक्स्ट को स्टाइलिश बनाना है तो यहाँ पे ये डिफरेंट तरह के आपको ऑप्शंस मौजूद हैं जिससे आप अपने इस टेक्स्ट को डिफरेंट लेआउट में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि ये वाला जो एरिया है इसको मैं डिफरेंट कलर से हाईलाइट करूँ तो आप इस तरह इस कलर को उस जो आपने सिलेक्टेड एरिया है उसको आप हाईलाइट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं उस जस्ट जो टेक्स्ट सिलेक्टेड है मैं जस्ट उसी का कलर चेंज करूँ तो आप यहाँ से उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अब ये जो बॉक्स है ये हमने पूरा कवर कर लिया है। अब हम आते हैं पैराग्राफ सेक्शन में। अब यहाँ से पैराग्राफ सेक्शन में सबसे पहले यहाँ पे आपको सम बुलेट्स गिवन है, बुलेट्स लाइब्रेरी, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको बुलेट्स में शो करनी होती है। Let's suppose अगर आपके पास कुछ पॉइंट्स हैं तो आपको उनको बुलेट्स में शो करना है, तो आप यहाँ पे बुलेट्स में यहाँ से अब ये डिफरेंट बुलेट्स अप्लाई करके तो आप यहाँ से शो कर सकते हैं। यहाँ पे बुलेट्स की डिफरेंट लेआउट्स मौजूद हैं, आप उनमें से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप अगर बुलेट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि यहाँ से आप बुलेट के जो साइज़ है उसको भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट है पॉइंट वो हमारे पास है यहाँ पे नंबरिंग लाइब्रेरी कि अगर आपने डिफरेंट कोई भी चीज़ है उसको डिफरेंट नंबरिंग देनी है तो आप चाहते हैं कि बिना मैं बार बार नंबर ना दूं, बल्कि अगर जैसे ही मैं इंटर प्रेस करूं तो वो नेक्स्ट ऑटोमेटिक नंबर शो हो जाए, तो उसके लिए हम इसको यूज़ करते हैं। अब let's suppose यहाँ पे मैंने क्लिक किया है तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास डिफरेंट किस्म के नंबरिंग लाइब्रेरीज़ हैं। तो जो हमने इस मोस्ट रिसेंट यूज़ की होगी वो यहाँ पे टॉप पे शो हो रही होगी कि अगर आपको ये दोबारा यूज़ करनी है तो आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद उसको दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि ये मेरे पास डिफरेंट तरह की नंबरिंग लाइब्रेरीज़ हैं, तो इनको मैं यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। अब मैं let's suppose इसको यूज़ करता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ भी टेक्स्ट प्रिंट करता हूँ, लिखता हूँ। Let's suppose मैं हेलो लिखता हूँ, उसके बाद इंटर प्रेस करता हूँ तो सेकंड नंबर पे वो ऑटोमेटिक दूसरा सेकंड आ चुका है। अब यहाँ पे मैं कुछ और लिखता हूँ हाई, इसके बाद मैं दोबारा क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये थर्ड ऑप्शन पे आ चुका है। तो यहाँ पे आपका इसका जो ये इसका पोजीशन है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। आप ये पोजीशन के लिए आप सिंपली इनमें से किसी पे भी एक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सब तमाम सेलेक्ट हो जाएंगे। तो आप अपने लैपटॉप के या पीसी के जो माउस है उसके लेफ़्ट क्लिक को लेफ़्ट पे क्लिक करेंगे और इसको जिस डायरेक्शन में आपने मूव करना है उस डायरेक्शन में आप माउस को मूव करा देंगे। उसके अलावा यहाँ पे अगर हम थर्ड ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास ये है करंट लिस्ट के, मतलब ये भी एक लिस्ट लाइब्रेरी है कि अगर आप लोग को लिस्ट वाइज चीज़ें चाहिए, मतलब वन बाय वन, तो आप इस लिस्ट लाइब्रेरी को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास चीज़ आ रही है वो यहाँ पे आ रही है हमारे पास अलाइन की, अलाइनमेंट की, मतलब जो भी हमारे पास यहाँ पे पैराग्राफ गिवन होगा या हमारे पास टेक्स्ट गिवन है उसके हम अलाइनमेंट को किस तरह चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये मेरे पास एक टेक्स्ट है, ठीक है। अब इसकी जो बेसिक अलाइनमेंट है वो है हमारे पास अलाइन लेफ्ट के, मतलब जो टेक्स्ट है जैसे इंग्लिश का स्टार्ट होता है कि हमारे पास लेफ्ट से स्टार्ट होगा और राइट की तरफ जाएगा। तो अगर हम चाहते हैं कि जो हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट है वो बिल्कुल ही सेंटर में, पेज के सेंटर में आ जाए, तो यहाँ से हम उसको पेज के सेंटर्स में ले आ सकते हैं। उसके बाद अगर हम चाहें तो उसको अलाइन राइट, मतलब राइट की तरफ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। Let's suppose अगर हमने अपने डॉक्यूमेंट में उर्दू को राइट करना है तो हम इस अलाइनमेंट को चेक कर सकते हैं। और अगर यहाँ से अगर हमारे पास एक पूरा पैराग्राफ है तो यहाँ से let's suppose ये मैं इस से यहाँ से ये मैं कॉपी कर लेता हूँ पैराग्राफ, ठीक है, और यहाँ पे ये मैं नीचे आके उसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि इसकी जो बेसिक अलाइनमेंट है वो है अलाइनमेंट लेफ़्ट की तरफ, ठीक है। तो अगर इसमें पूरा पैराग्राफ को अगर मैं सेंटर अलाइन करता हूँ तो ये कुछ इस तरह हो जाएगा, अगर मैं राइट अलाइन करता हूँ तो ये कुछ इस तरह। और अगर मैं यहाँ से जस्टिफाई पे क्लिक करता हूँ जो मेरा पैराग्राफ है वो बिल्कुल जस्टिफाई हो जाएगा, मतलब कि उसकी जो लेफ़्ट साइड पे होगा और जो राइट साइड पे होगा वो एकदम इक्वली उसको हिस्सा मिल जाएगा, मतलब वो पूरे पेज पे इक्वली स्प्रेड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हम पैराग्राफ या लाइन स्पेसिंग की भी बात करते हैं, वो है यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आप पैराग्राफ के दरमियान में स्पेसिंग है, अब सब डिफ़ॉल्ट स्पेसिंग होती है वो हमारे पास 1.15 होती है, तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, मतलब जो पैराग्राफ की जो लाइंस हैं उसके दरमियान की जो स्पेस है आप उसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर मैं 1.5 करता हूँ तो दरमियान जो लाइन स्पेसिंग है वो ज़्यादा हो जाती है, अगर 2.0 करता हूँ तो उसकी लाइन स्पेसिंग और ज़्यादा हो जाती है, अगर मैं 2.5 करता हूँ तो इस तरह हम लाइन स्पेसिंग को भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम यहाँ पे पेंट पे जाएँ तो यहाँ पे हम उसका जो कलर्स है, जिस तरह हम पहले चेंज कर रहे थे, पहले तो हम एक सिंपल टेक्स्ट का कलर चेंज कर रहे थे, यहाँ पे हम एक पूरा पूरा पैराग्राफ का भी कलर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं स्टाइल्स के बारे में। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये डिफरेंट किस्म के यहाँ पे स्टाइल्स मौजूद हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस स्टाइल्स को हम किस तरह यूज़ करते हैं तो अभी हम इस के ऊपर बात करते हैं। Let's suppose के सबसे पहले हमारे पास एक हमारी, मैं यहाँ से एक न्यू पेज सबसे पहले ब्लैंक पेज क्रिएट कर लूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये let's suppose हमारा एक कवर पेज है, मतलब कि हमारी जो भी डॉक्यूमेंट है उसका स्टार्टिंग पेज है। तो सबसे पहले हमें क्या ज़रूरत होती है, हमें सबसे पहले चाहिए होता है टाइटल। तो टाइटल के यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है वो है 28। तो यहाँ पे हम कोई भी टाइटल दे देते हैं। Let's suppose मैं यहाँ पे टाइटल देता हूँ माई असाइनमेंट, ठीक है। ये मैं टाइटल दे दिया और यहाँ से मैंने इसको सिलेक्ट करने के बाद, ठीक है, ये मैंने इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैंने इसको सेंटर अलाइन कर दिया। तो ये मेरे जो भी डॉक्यूमेंट है उसका टाइटल बन चुका है, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट होता है हमारे पास हेडिंग का, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास दो तरह की हेडिंग्स मौजूद हैं, जो कि हेडिंग 1 और हेडिंग 2 है। सबसे पहले हेडिंग 1 जो होती है वो हमारे पास हमारे जो भी सब्जेक्ट होता है उसकी मेन हेडिंग होती है, और अगर उस हेडिंग के दरमियान में या उस हेडिंग के अंदर कुछ और हेडिंग्स आएँ तो उन्हें हम सब हेडिंग्स कहते हैं। तो उनके लिए हम सब हेडिंग यहाँ पे 2 सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैं अगर हेडिंग पे सेलेक्ट करूँ तो यहाँ पे let's suppose मैं कोई ना कोई क्वेश्चन दे देता हूँ, what is SCIE, what is science। तो ये मैंने एक क्वेश्चन दे दिया, मैं इंटर दबाऊँगा तो वो डिफॉल्ट ऑटोमेटिकली नॉर्मल साइज़ में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पे मैं कुछ ना कुछ नॉर्मली टाइप कर सकता हूँ। Let's suppose it is good and जो मर्ज़ी हम यहाँ पे चाहें, ठीक है। उसके बाद अब let's suppose ये मैं कुछ टाइप वगैरह कर रहा हूँ और मुझे चाहिए कि मैं इस टॉपिक में एक सब हेडिंग ऐड करूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैं इस सब हेडिंग 2 पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हिस्ट्री ऑफ SCIENC history of science, ठीक है, ये साइंस। अब यहाँ पे ये मेरे पास एक सब हेडिंग आ चुकी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो डॉक्यूमेंट का जो भी थीम है वो काफ़ी अच्छे खूबसूरत तरीके से आ रहा है, क्योंकि जो हमारे पास टाइटल है, टाइटल का जो फॉन्ट साइज़ है हमारे पास वो 28 है। उसके बाद जो हमारे पास हेडिंग 1 है उसका जो साइज़ है वो हमारे पास 16 है। जो हमारे पास हेडिंग 2 बॉडी है उसका साइज़ 11 है, लेकिन हमें साइज़ यहाँ पे जो हमारे पास टेक्स्ट होता है उसका साइज़ हमें 12 चाहिए होता है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो हमारे पास सब हेडिंग 2 है इसका साइज़ है 13, ठीक है। तो अब ये सब हेडिंग है तो इसका जो भी हमारे पास स्टाइल होता है उसका जो साइज़ होता है वो हमें 14 चाहिए होता है बेसिकली, ठीक है। तो और जो हमारे पास सब हेडिंग होती है उसका स्टाइल जो हम अपनी डॉक्यूमेंट्स वगैरह के लिए यूज़ करते हैं वो होता है 12, क्योंकि वो सब हेडिंग होती है तो उसको जितनी हमारे पास नॉर्मल टेक्स्ट होता है उतनी हमें उसकी हेडिंग चाहिए होती है। अगर आप 13 करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिकली इनके बारे में। अब उसके बाद हमारे पास जो सेकंड टैब है वो है इंसर्ट टैब। इंसर्ट टैब में हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे सबसे पहले अगर हम पेजेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे हम कोई भी टेक्स्ट लिख रहे हैं और हम चाहते हैं कि इसके बाद अब नेक्स्ट पेज स्टार्ट हो, तो यहाँ से हम पेज ब्रेक भी कर सकते हैं। और अगर हम एक डॉक्यूमेंट लिख रहे हैं और हमें चाहिए कि भाई अब इसके बाद हमें एक ब्लैंक पेज चाहिए, तो यहाँ से हम एक ब्लैंक पेज भी क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखें वो जो सारा टेक्स्ट था उस ऊपर शिफ्ट हो गया और उसके बाद हमारे पास ये एक पूरा ब्लैंक पेज हमारे पास शो हो गया। उसके बाद अगर हम कवर पेज की बात करें तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि हमारे पास डिफरेंट स्टाइल्स के कवर पेजेस मौजूद हैं। अगर हम अपने डॉक्यूमेंट्स में कवर पेज लगाना है तो हम यहाँ से अपने डॉक्यूमेंट में कवर पेज लगा सकते हैं। Let's suppose अगर मैं एक बैंडेड कवर पेज को सिलेक्ट करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी डॉक्यूमेंट के टॉप पेज पे यहाँ पे आप ये देख सकते हैं पेज 1, मतलब मेरी डॉक्यूमेंट के पेज पे फॉर टॉप पेज पे हमारे पास ये एक हमारा कवर पेज लग चुका है। यहाँ पे हम अपने डॉक्यूमेंट का टाइटल वगैरह दे सकते हैं और नीचे जो भी हम अपनी इन्फॉर्मेशन देना चाहें वो हम यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है टेबल्स की, कि अगर हमें अपने डॉक्यूमेंट्स में टेबल्स चाहिए तो यहाँ से हम अपने डॉक्यूमेंट्स में डिफरेंट टेबल्स को भी इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो टेबल का जो साइज़ है वो यहाँ पे ऊपर दिखा रहा है 1x1 का टेबल, 2x1, 2x2, 2, 3x3, इस तरह करके हमें जिस तरह का भी टेबल चाहिए हम वहाँ से वो टेबल क्रिएट कर सकते हैं। अब let's suppose ये मुझे चाहिए 3x1, 2, 3, 4, 5, 5x5 का टेबल चाहिए, तो ये मैंने यहाँ से क्रिएट कर लिया है। इसको मैं अंडू करता हूँ। तो अगर अब मुझे चाहिए कि मैं यहाँ से इंसर्ट पे आता हूँ, तो अगर मुझे खुद टेबल इंसर्ट करना है तो यहाँ से मैं अपनी जो भी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कॉलम्स है और रॉस है वो मैं यहाँ पे उनको यहाँ पे दे सकता हूँ। और यहाँ पे मैं उनके जो ऑटो फिट बिहेवियर है उसको भी चेंज कर सकता हूँ कि वो विड्थ के हिसाब से हो या वो कंटेंट के हिसाब से हो, कि जितना उसमें टेक्स्ट है उस हिसाब से उसके लिए हाइट और विड्थ बढ़ती रहे, या अगर ऑटो फिट टू विंडो के हमें विंडोज़ में किस तरह फिट करना है, मतलब कि पूरी जो हमारे पास एक पेज है उसके हिसाब से वो ख़ुद को वो फिट कर लेगा, तो वो यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। करने के बाद यहाँ पे हम ओके पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि डिफ़ॉल्टली मैंने 2x2 का टेबल सेलेक्ट किया था तो वो यहाँ पे वो टेबल क्रिएट हो चुका है। अब उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन है ड्रॉ टेबल, कि हम टेबल को यहाँ पे ड्रॉ भी कर सकते हैं कि let's suppose अगर मुझे ये इतना एक टेबल चाहिए तो ये मैंने एक टेबल क्रिएट कर दिया है, ठीक है। अगर अब मुझे इसके अंदर एक और टेबल चाहिए तो मैंने ये इसके अंदर एक सब टेबल क्रिएट कर लिया है। तो ये अब आप अपनी सिचुएशन के हिसाब से या आपके पास आपके पेज पे जितनी भी आपके पास स्पेस बाकी है आप उसके हिसाब से यहाँ से टेबल क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक्सेल स्प्रेडशीट है या क्विक टेबल है। इसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती कि क्विक टेबल में हमारे पास हम ये कैलेंडर टाइप वगैरह के, अब let's suppose अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो वो हमें एक कैलेंडर टाइप टेबल दे देगा, ठीक है। उसके बाद अब नेक्स्ट ऑप्शन है इलस्ट्रेशंस। यहाँ पे हम अगर कोई भी हमारे पास कोई पिक्चर है और उसको हमने अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करना है तो वो हम यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। इस टॉपिक को मैं थोड़ी लेटर डिस्कस करूँगा इन तमाम टूल्स के बाद, क्योंकि पिक्चर के बाद फॉर्मेटिंग भी आती है, टेबल की भी फॉर्मेटिंग है, तो वो उसके उस पार्ट में मैं आपको इनके तमाम की ये समझा दूंगा कि हम किस तरह पिक्चर को इंसर्ट करते हैं और बाद में उसके ऊपर उसकी फॉर्मेटिंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पे शेप्स मौजूद हैं कि हम इन शेप्स को भी यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। Let's suppose अगर मुझे ये शेप्स चाहिए तो यहाँ में मैं अपने यूजेज के मुताबिक यहाँ पे मैं अपना एक टेबल मतलब वो शेप क्रिएट कर सकता हूँ और ऊपर से उस शेप की फॉर्मेटिंग कर सकता हूँ। फॉर्मेटिंग मैं आपको लेटर ऑन वीडियो में डिस्कस करके मुकम्मल डिटेल डिस्कस में मैं आपको समझा दूंगा। उसके बाद आप यहाँ पे ये आइकॉन्स देख सकते हैं कि अगर आपको आइकॉन्स चाहिए तो वो मेरे पास, अब मैं यहाँ से अगर मुझे कोई ना कोई आइकॉन्स यहाँ पे पेस्ट करने हैं तो मैं यहाँ पे आइकॉन्स पेस्ट कर सकता हूँ। उसके बाद अगर मुझे 3D models चाहिए तो अगर मेरे पास कोई फ़ाइल में मौजूद है 3D models तो उसको भी हम अपनी word फाइल में पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है स्मार्ट आर्ट का, कि यहाँ से अगर हमें स्मार्ट आर्ट चाहिए, let's suppose हमें कोई DFD मतलब डाटा फ्लो डायग्राम्स बनानी होती हैं तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अब let's suppose अगर मैं लिस्ट की बात करूँ तो अगर मुझे ये वाली चाहिए तो मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूँगा तो अब यहाँ पे ये डिफरेंट आप टेक्स्ट इंसर्ट करके एक DFD बना सकते हैं, ठीक है। तो इसकी भी सेम फॉर्मेटिंग रिक्वायर्ड है तो वो मैं आपको आगे जाके समझाऊंगा। उसके बाद अगर आप आपको आपकी एक डॉक्यूमेंट चल रही है और उसके बाद अंदर आपको चार्ट्स चाहिए तो अब यहाँ पे डिफरेंट तरह के आपके पास चार्ट्स की टेम्पलेट्स पड़ी हैं कि कॉलम चार्ट्स आपको चाहिए, line charts, pie charts, bar charts, area charts, XY scatter charts, map chart या स्टॉक चार्ट। अब जिस हिसाब से आपको अपने जो भी आपकी डिज़ायर है उस हिसाब से आप यहाँ पे एक चार्ट क्रिएट कर सकते हैं। अब let's suppose मुझे लाइन चार्ट चाहिए तो मैंने ओके कर दिया, तो यहाँ पे ये मेरे पास एक लाइन चार्ट ओपन हो चुका है और उसके साथ ही मेरे पास यहाँ पे एक एक्सेल विंडो ओपन हो चुका है। तो यहाँ से हम उसकी नेमिंग वगैरह को भी चेंज कर सकते हैं, लाइक सीरीज़ 1 सीरीज़ 2, इसकी नेमिंग को भी चेंज कर सकते हैं, इसको भी चेंज कर सकते हैं, XY की दोनों वैल्यूज़ को भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं और अपने जो चार्ट है उसको अपनी वैल्यूज़ के मुताबिक मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद यहाँ से ये हमने सेक्शन कंप्लीट कर दिया है और ये जो बाकी सेक्शंस होते हैं ये वाले, ये इतने हमारे काम के नहीं हैं फ़िलहाल, तो अभी हम फ़िलहाल इनको डिस्कस नहीं करते। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन है हेडर और फुटर का। बेसिकली हेडर और फुटर ये होता है कि हमारी जो वीडियो है उसके टॉप पे कोई चीज़ अगर लिखनी है और हम चाहते हैं कि वो पूरी डॉक्यूमेंट के हर पेज पे आए, ना कि हमें मैनुअली हर पेज के टॉप पे लिखना पड़े, तो उसके लिए हम हेडर का यूज़ करते हैं। और हेडर्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास डिफरेंट तरह की मौजूद हैं। तो let's suppose अगर मैं इस हेडर को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे ये मेरे टॉप में हेडर का एक सेक्शन खुल चुका है, ठीक है। तो यहाँ मैं कोई भी सेलेक्ट करता हूँ, मैं let's suppose यहाँ पे लिख देता हूँ our assignment, ठीक है, मैंने ये लिख दिया है। तो अब ये मैंने यहाँ पे ये मेरा हेडर है, तो यहाँ से ये मैंने इसको क्लोज़ कर दिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेरे पास टॉप पे है। तो अगर यहाँ पे मैं फ़ाइल पे जाके प्रिंट के बटन पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि यहाँ से मैं let's suppose सबसे पहले पहली प्रेजेंट आज मैं सॉरी, तो मैं यहाँ पे पहले पेज पे आ जाऊँ तो ये पहला पेज तो हमारे पास कवर पेज है। तो अगर हम यहाँ से सेकंड पेज पे आते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने उसको थर्ड पेज पे अप्लाई किया था, लेकिन अब वो पूरी डॉक्यूमेंट में अप्लाई हो चुका है। सेकंड पेज आप यहाँ पे चेक कर लें, थर्ड पेज चेक कर लें, फोर्थ पेज चेक कर लें, तो जो हमारा फुट हेडर है वो हर जगह पे अप्लाई हो चुका है, ठीक है। उसके बाद अगर हम दोबारा जाएं तो उसके नीचे ऑप्शन है फुटर। फुटर भी सेम काम करता है, लेकिन वो क्या होता है कि हमारे पेज के डाउन साइड पे, मतलब कि पेज के एंडिंग पे यूज़ होता है। Let's suppose मैं यहाँ से इसको यूज़ करता हूँ तो ये आप ये देख सकते हैं कि ये मेरे पास मेरे फुटर जो है वो मेरे पेज के एंडिंग पे लग चुका है। तो अब यहाँ से मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ और फिर मैं यहाँ से फाइल्स पे जाके प्रिंट पे क्लिक करता हूँ। तो अब यहाँ से ये आप देख सकते हैं कि ये मेरे पेज पे फुटर लग चुका है। तो बेसिकली फर्स्ट पेज जो हमारे पास कवर पेज है तो उसको हम यहाँ पे वो इंक्लूड नहीं कर रहा, सेकंड पेज को वैसे फर्स्ट पेज कंसीडर कर रहा है और साथ में नाम भी आ रहा है। तो अगर हम सेकंड पेज पे आए, मतलब ऐसे थर्ड पेज पे आए अपनी डॉक्यूमेंट के, तो लेकिन वो यहाँ पे इसको सेकंड क्रिएट करेगा, कंसीडर करेगा, क्योंकि पहला जो है हमारे पास वो पेज वो ऐसा कवर पेज है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वो पेज नंबर भी चेंज कर रहा है और साथ में जो हमारा टेक्स्ट है वो भी हमें शो कर रहा है। साथ में यहाँ पे आप फोर्थ पेज को भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास हेडर फुटर होते हैं, तो ये भी हमारी जो डॉक्यूमेंट्स होती हैं उनके लिए ज़रूरी होते हैं, तो उनको हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अब यहाँ पे इंसर्ट वाला जो सेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे और भी ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन वो इतने ज़्यादा ख़ास यूज़ नहीं होते कि हमें डिफरेंट तरह के अगर हमें इंसर्ट word आर्ट चाहिए हों, या हमें अगर यहाँ पे ये आप ये सैम्पल्स में जाके चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे हमें इक्वेशंस के अगर हमें कोई भी बायो मतलब मैथमेटिकल इक्वेशंस बनानी हो तो हम उन इक्वेशंस को यहाँ पे बना सकते हैं। और यहाँ पे कुछ इक्वेशंस हमारे पास डिफ़ॉल्ट मौजूद हैं तो हम इनको भी यूज़ कर सकते हैं। अब let's suppose कि अगर मुझे क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करना है तो मैं यहाँ पे क्वाड्रेटिक फार्मूला लिखूँगा। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि मेरे पास क्वाड्रेटिक फार्मूला बन के आ चुका है। तो इसको मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ और मुझे अगर कोई ना कोई सैम्पल्स यूज़ करनी है तो मैं यहाँ पे सैम्पल्स यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं कोई ना कोई स्ट्रक्चर्स फार्मूलाज वगैरह वो भी यूज़ कर सकता हूँ। ठीक है, मैं यहाँ से इसे कंट्रोल अंडू करता हूँ कंट्रोल सी से। उसके बाद यहाँ पे सैम्पल्स हैं कि अगर मैं अपना कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह लिख रहा हूँ और मुझे अपने डॉक्यूमेंट्स में सैम्पल्स का यूज़ चाहिए तो यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट तरह की सैम्पल्स मौजूद हैं जो कि ज़्यादा यूज़ होती हैं। और हमें इनके अलावा सैम्पल्स चाहिए तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सी किस्म की सैम्पल्स पड़ी हुई हैं, तो हम उनको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, यूज़ करने के लिए हम उस को क्लिक करेंगे और यहाँ पे इंसर्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो वो जो हमारे पास हमारी सैम्पल होगी वो हमारी डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि वो हमारी डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो चुकी है। ठीक है, अब उसके बाद ये सेक्शन हमने कंप्लीट कर लिया। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट सेक्शन है वो है डिज़ाइन सेक्शन। डिज़ाइन सेक्शन में हम यहाँ से अपनी जो डॉक्यूमेंट है उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं अगर हमें चाहिए तो। यहाँ से हम कलर्स को पिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम फ़ॉन्ट्स को पिक कर सकते हैं कि हमें कौन से फ़ॉन्ट्स चाहिए। पैराग्राफ स्पेसिंग को हम चेक कर सकते हैं। हम इफ़ेक्ट्स लगा सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट पे और उसके बाद हम अपने डॉक्यूमेंट में वाटर मार्क भी लगा सकते हैं। अब आपने देखा होगा कि कुछ हमारे पास ऐसी डॉक्यूमेंट्स होती हैं जो कि हम चाहते हैं कि उसकी कोई कॉपी ना कर सके या हमें वैसे ही वाटर मार्क की ज़रूरत होती है कि उस डॉक्यूमेंट को अपना बनाने के लिए, हम मतलब शो करवाने के लिए कोई डॉक्यूमेंट हमारी है तो उसके लिए हम वाटर मार्क की भी, जो यहाँ पे हमारे पास कुछ डिफ़ॉल्ट वाटर मार्क्स पड़े हुए हैं, अगर हम इनको यूज़ करना चाहते हैं तो हम इनको बहुत सिंपली क्लिक करके इनको यूज़ कर सकते हैं। वरना हम यहाँ पे कस्टम वाटर मार्क पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास वाटर मार्क के दो तरीके मौजूद हैं। पहला है कि हम पिक्चर वाटर मार्क अपनी जो पूरा हमारे पास पेज है उसकी जो बैकग्राउंड होगा वो पिक्चर हम यूज़ कर सकते हैं, या हम टेक्स्ट वाटर मार्क। सबसे पहले हम टेक्स्ट वाटर मार्क की बात कर लेते हैं। तो ये हमारे पास हम यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। Let's suppose मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आवर असाइनमेंट। ठीक है, अब मैंने ये लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे साइज़ है, यहाँ पे आप कलर वगैरह भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कौन सा कलर चाहिए, और यहाँ पे आप सेमी ट्रांसपेरेंट चाहते हैं या ट्रांसपेरेंट चाहते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। आपको वो डायगोनली चाहिए या हॉरिजॉन्टल चाहिए तो वो आप यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो अगर आपने कोई भी टेक्स्ट लिखने के बाद आपने उसको चेक करना है कि वो मेरे पेज पे किस तरह शो होगा, तो आप यहाँ पे अप्लाई के बटन पे क्लिक करेंगे और क्लोज़ कर देंगे। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे जो डॉक्यूमेंट है, अब यहाँ पे अगर आपको नज़र आ रहा हो तो ये हमारे डॉक्यूमेंट पे ये वो हम वाटर मार्क जो है वो लग चुका है, ठीक है। तो अगर हमें ये वाटर मार्क रिमूव करना है तो हम सिंपली रिमूव वाटर मार्क पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो अगर हमें फ़ोटो वाटर मार्क चाहिए तो हम सिंपली यहाँ पे पिक्चर पे आएंगे, कोई ना कोई पिक्चर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम उसे वॉश आउट चाहते हैं या वॉश इन चाहते हैं तो वो हम यहाँ पे सिलेक्ट करके अप्लाई करके एंड ओके पे क्लिक करके हम उसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन है पेज कलर का, कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी पूरा जो पेज है वो कलरफुल हो जाए तो यहाँ से हम डिफरेंट तरह के कलर्स को सिलेक्ट करके अपना जो पेज है उसकी जो कलर है उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन आ रहा है वो है पेज बॉर्डर्स का, कि अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो पेज है जो भी पूरा पेज है उसके कॉर्नर्स पे, मतलब उसके बॉर्डर के आउटसाइड पे हमारे पास एक बॉर्डर लगा आ जाए तो वो हम यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे हम बॉक्स पे क्लिक करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये हमारे पास डिफरेंट तरह के स्टाइल्स मौजूद हैं। इसको हम यहाँ पे let's suppose अगर हम इसका क्लिक करके ओके करते हैं तो आप ये देख सकते हैं ये मेरे पूरे पेज के ऊपर ये बॉर्डर लग चुका है, ठीक है। उसके बाद अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप यहाँ से इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं, इसकी विड्थ को भी चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे पास कुछ आर्ट्स मौजूद भी हैं, तो अगर आपको यहाँ से कोई आर्ट पसंद आता है तो आप उस आर्ट को भी यूज़ कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स में। अब let's suppose अगर मैं इस आर्ट को यूज़ करूँ और यहाँ पे ओके करूँ तो वो मेरा वाटर मार्क जो है उस आर्ट के हिसाब से चेंज हो चुका है। और अगर आप चाहते हैं कि आपने वाटर मार्क रिमूव करना है, आपको वाटर मार्क नहीं चाहिए, तो आप नन के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके कर देंगे तो हमारे पास जो वाटर मार्क है वो रिमूव हो जाएगा। और वाटर मार्क में एक और भी चीज़ है कि अगर आपको वाटर मार्क जस्ट एक ही पेज पे चाहिए तो आप this section पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको पूरी डॉक्यूमेंट पे चाहिए तो वो तो डिफ़ॉल्ट पूरी डॉक्यूमेंट पे होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि वो जो हमारा कवर पेज है वो जस्ट फ्रंट पेज पे आए, फर्स्ट पेज पे, तो यहाँ पे फर्स्ट पेज पे सिलेक्ट कर सकते हैं, या आप वो फर्स्ट पेज के अलावा तमाम पेजेस पे आए तो वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सिंपली ओके पे क्लिक करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे लेआउट का ऑप्शन है कि यहाँ से हम पेज की सेटअप कर सकते हैं कि जो पेज के मार्जिन्स हैं वो हम किस तरह सेलेक्ट करना चाहते हैं, कि हमें पेज नॉर्मल चाहिए, नैरो चाहिए। अगर हम नैरो करते हैं तो पेज का जो हमारे पास एरिया होता है, एरिया में जा जाता है। मार्जिन्स होते हैं वो हमारे पेजेस के अराउंड वाइट स्पेस होती है कि वो हमें कितनी छोड़नी चाहिए। तो जो जब हम नैरो कर देते हैं वो वाइट स्पेस जो होती है वो बिल्कुल कम रह जाती है। मॉडरेट, वाइड और ये हमें अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। वैसे जो ज़्यादातर यूज़ होता है वो नॉर्मल होता है। उसके बाद हम अपनी पेज की ओरिएंटेशन को भी चेंज कर सकते हैं कि आया कि हमें जो अपने टेक्स्ट लिख रहे हैं वो हमें पेज पोर्ट्रेट में चाहिए या लैंडस्केप में चाहिए। अगर लैंडस्केप में करेंगे तो ये इस तरह हमारा पेज वो लैंडस्केप में शो हो जाएगा। तो वो हमारी जो भी डॉक्यूमेंट है उसके हिसाब से हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाता है पेज साइज़, कि यहाँ से हमें पेज का साइज़ कौन सा चाहिए। यहाँ से हमारे पास डिफरेंट किस्म के पेज के साइज़ मौजूद हैं और जो ज़्यादातर हम यूज़ करते हैं वो लेटर साइज़ पेज यूज़ करते हैं या A4 size अपनी डॉक्यूमेंट्स वगैरह के लिए यूज़ करते हैं, तो वो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो पेज है वो उसके जो भी हम टेक्स्ट लिख रहे हैं वो एक पेज है वो मल्टीपल कॉलम्स में डिवाइड हो जाए, कि मतलब हमारे पास एक पहले कॉलम में टेक्स्ट आए फिर दूसरे में आए, तो उसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ से कोई ना कोई टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ ताकि उसको आपको ईज़िली समझ आ जाए। ओके जी, तो मैं यहाँ से ये एक डॉक्यूमेंट है तो let's suppose मैं इस पूरे एक पेज को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने पूरे एक पेज को कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद मैंने यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे सिंपली उस पर जितने भी टेक्स्ट को मुझे कॉलम्स में डिवाइड करना है, लेट्स मुझे इतने को कॉलम में डिवाइड करना है तो मैं यहाँ पे इसको सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं जाके जितने भी मुझे अब लेट्स मुझे चाहिए कि मैं इसको दो कॉलम में डिवाइड कर दूँ, मैं यहाँ पर मैं इसको 2 पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो जो मेरा जितना टेक्स्ट सिलेक्टेड है वो यहाँ पे दो कॉलम्स में डिवाइड हो चुका है इक्वली। तो अगर यहाँ पे मुझे 3 कॉलम्स में चाहिए तो उसका मैं 3 में भी डिवाइड कर सकता हूँ। अगर मुझे वो 4 लेफ़्ट में कॉलम्स चाहिए, राइट में चाहिए तो वो हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद अगर हमें लाइन नंबर चाहिए कि हम हर लाइन जो है उसको नंबरिंग दें तो यहाँ से हम उसको भी चेंज कर यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे ये बाकी चीज़ें कि आप अलाइनमेंट वगैरह भी चेंज कर सकते हैं और इंडेंट स्पेसिंग वगैरह भी को भी हम चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास प्रेफरेंसेस हैं, तो इनको भी हम अपने यहाँ पे प्रेफरेंसेस में जो मेन काम आता है वो यहाँ पे हमारे पास टेबल ऑफ कंटेंट होते हैं कि हमें अपने जो भी डॉक्यूमेंट है उसके लिए हमें टेबल ऑफ कंटेंट चाहिए, तो यहाँ पे हम टेबल ऑफ कंटेंट भी अपने डॉक्यूमेंट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट तरह की टेबल मौजूद हैं टेबल ऑफ कंटेंट, तो इनको हम अपनी जो भी है हमारे पास और डॉक्यूमेंट उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो let's suppose अगर मैं इस पहले पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो टेबल ऑफ कंटेंट हमें यहाँ पे शो करवा रहा है। तो अब ये कंटेंट किस तरह हुआ है कि सबसे पहले ये बल्कि डबल पेज में हो चुका है, तो इसको मैं यहाँ से सबसे पहले कंट्रोल जी करके सिंगल पेज कर लूँ, ठीक है। ओके जी, तो अब यहाँ से मैं माई असाइनमेंट के बाद से मैं इसको टेबल ऑफ कंटेंट को यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो टेबल ऑफ कंटेंट है वो हमारे पास यहाँ पे शो हो चुका है कि टेबल ऑफ कंटेंट वर्क किस तरह करता है कि जो हमारे पास हेडिंग नंबर 1 होती है वो उसको मेन हेडिंग कंसीडर करता है, और जो हमारे पास हेडिंग 2 होती है, जैसा कि हमारे पास what is science हमारे पास हेडिंग नंबर 1 थी तो उसको मेन कंसीडर किया और सब हेडिंग उसने ये कंसीडर कर लिया हिस्ट्री ऑफ साइंस को। और यहाँ पे क्वालिटी ऑफ गुड एल्गोरिथम भी वो उसने नीचे वाले जो भी टेक्स्ट था उसमें से आप उसने ये देखें, आप ये अगर चेक करें इसको तो यहाँ पे ये हमारे पास ये जो टेक्स्ट है ये हमारे पास हेडिंग 2 में है, तो हम इसको भी उसने sub heading as a sub heading consider कर लिया है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास मेलिंग है, ये मेल वगैरह के लिए यूज़ होता है। रिव्यू है, रिव्यू में हम अपनी स्पेलिंग्स और ग्रामेटिकल मिस्टेक को चेक कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट की F7 है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट तरह के ऑप्शंस मौजूद हैं जिनको बेसिकली ज़्यादातर यूज़ हम नहीं करते एज अ सिंपल डॉक्यूमेंट्स वगैरह बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे ग्रिड रूलर्स चेक कर सकते हैं अपने पेज के लिए कि हमारे जो पेज में जो भी टेक्स्ट आ रहा है वो रूलर्स अगर हमें चाहिए तो हम उसको भी यूज़ कर सकते हैं। और हमारे पास यहाँ पे ग्रिड लाइंस है कि हम पूरे जो डॉक्यूमेंट पेज है उसको हम ग्रिड लाइंस में शो कर देते हैं ताकि अगर हमने कोई भी चीज़ यहाँ पे पेस्ट वगैरह करनी है तो वो प्रॉपर इक्वल साइज़ में पेस्ट हो जाए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे और भी हमारे पास डिफरेंट तरह के ऑप्शंस मौजूद हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया पूरे Microsoft office word का ओवरव्यू, ठीक है। तो अब हम चेक करते हैं कि अगर हमने एक सिंपल डॉक्यूमेंट बनानी है, उसमें हमने सिंपल सबसे पहले एक अपना कवर पेज बनाना है। ये तो एक कवर पेज मौजूद है, लेकिन अगर हमने डिफ़ॉल्ट अपने लिहाज से कवर पेज बनाना है तो हम किस तरह बना सकते हैं, और उसके बाद हमने अगर कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह लिखनी है उसको हम किस तरह लिख सकते हैं। उसके बाद हमने डॉक्यूमेंट्स वगैरह को लिखने के बाद अपने टेक्स्ट के ऊपर बॉर्डर वगैरह ड्रॉ करने हैं या कोई और चीज़ ड्रॉ करनी है तो वो हम किस तरह ड्रॉ कर सकते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ से फ़ाइल में जाके यहाँ पे हम एक new document, blank document create कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट के लिए टाइटल देते हैं। टाइटल मैं सबसे पहले इसको सेंटर अलाइन कर लूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे टाइटल देता हूँ। उसके बाद टाइटल के बाद हमारे पास क्या होता है, हमारे पास होता है ऑब्जेक्टिव। तो यहाँ से मैं सिंपल कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव के हेडिंग देता हूँ। ये मैंने ऑब्जेक्टिव की हेडिंग दे दी, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो अब ऑब्जेक्टिव जो होता है उसको भी हम सेंटर अलाइन करते हैं। तो मैं यहाँ पे सेंटर अलाइन कर देता हूँ। अब यहाँ पे हम कोई भी ऑब्जेक्टिव दे सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे अपने ये एक डॉक्यूमेंट मैंने आपको शो की हुई है, इसका जो ऑब्जेक्टिव है मैंने ये दिया हुआ है, solution of particular problem by using flow chart diagram and C++ programming techniques. तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के लिए आप कंट्रोल C का भी यूज़ कर सकते हैं। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे आके इसको सिंपली कंट्रोल V कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये हमारे पास ऑब्जेक्टिव आ चुका है। ऑब्जेक्टिव के बाद हम सिंपली अपनी जो भी हमारे पास डॉक्यूमेंट होती है उसको हम स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं हेडिंग 1 पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से हम अपनी सब जो हमारे पास फर्स्ट हेडिंग है, let's suppose हमारे पास जो फर्स्ट हेडिंग है वो है फ्लो चार्ट डायग्राम्स, ठीक है। तो यहाँ से मैंने ये एक मिनट इसको मैं कंट्रोल C कर लेता हूँ यहाँ से। तो ये फ्लो डायग्राम की हमारे पास हेडिंग 1 है तो इसको मैं कंट्रोल C कर देता, यहाँ पे कंट्रोल V कर देता हूँ। तो ये हमारे पास हेडिंग 1 मौजूद है। और उसके बाद अब यहाँ से हम नॉर्मली जो भी हम टेक्स्ट लिखना चाहते हैं वो टेक्स्ट को लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अब टेक्स्ट को लिखने के लिए मैं सिंपली यहाँ पे एक टेक्स्ट को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। ये मैंने ये पूरे को कॉपी कर लिया यहाँ से और यहाँ पे आके मैंने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो ये हमारे पास एक डॉक्यूमेंट। अब यहाँ पे मैं अगर इसको यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये जो मेरी पूरा एक पैराग्राफ है ये मेरे पास यहाँ पे जस्टिफाई है, मतलब इक्वली आप दोनों साइड पे देख सकते हैं कि इक्वली वो डिवाइडेड है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे मैं अगर क्लिक करता हूँ, टैब देता हूँ, तो वो यहाँ से एक पैराग्राफ की फॉर्म में आ जाएगा कि वो पहले 7 स्पेसेस दे देगा। तो अगर let's suppose मैं अगर कोई भी नेक्स्ट पैराग्राफ यहाँ पे स्टार्ट करूँगा, अगर मैं इंटर प्रेस करता हूँ तो वो नेक्स्ट पैराग्राफ भी जहाँ से पहला पैराग्राफ स्टार्ट हुआ है वहीं से ही स्टार्ट होगा। अगर हम वो चाहते हैं कि वो ना स्टार्ट हो तो हम सिंपली बैक स्पेस से उसको हम बिल्कुल शुरू तक ले आ सकते हैं, ठीक है।
तो ये तो हो गया हमारे पास डॉक्यूमेंट, ये जो भी हमने लिखना था। उसके बाद अब ऑप्शन आती है कि हमने पिक्चर को किस तरह इंसर्ट करना है और उसके ऊपर चेंजिंग्स अप्लाई करनी है, ठीक है। तो यहाँ से मैं सिंपली कोई ना कोई पिक्चर ले लेता हूँ। ओके जी, तो यहाँ पे ये मैंने एक पिक्चर सेलेक्ट कर ली है। तो हम सिंपली इंसर्ट के बटन पे जाएंगे और यहाँ से पिक्चर हम this device पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट्स में जाने के डेस्कटॉप से हम यहाँ से एक पिक्चर को इंसर्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफ़ॉल्ट जो हमारे पास पिक्चर है वो बहुत साइज़ में बड़ी है, तो हम यहाँ से सिंपल उसको पिक्चर को छोटा कर लेते हैं। छोटा करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पिक्चर की फॉर्मेटिंग है हमारे पास डिफरेंट तरह के टूल्स मौजूद हैं, तो हम इनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है कि रिमूव बैकग्राउंड के यहाँ से वो ऑटोमेटिक ही बैकग्राउंड को रिमूव कर लेता है, लेकिन ये ज़्यादा इतना एक्यूरेट है नहीं है, तो हम इसको यूज़ नहीं करते। उसके बाद हमारे पास करेक्शंस है कि अगर हम उसको शार्पन या सॉफ्ट करना चाहते हैं, उसके अगर हम उसके ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट को मैनुअली यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब let's suppose यहाँ पे मैं अगर कोई ना कोई क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको थोड़ी बहुत चेंजिंग नज़र आ रही होगी। तो यहाँ पे जो हमारी पिक्चर के लिए बेस्ट है हम उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद जो कलर है तो वो यहाँ से हम कलर को भी चेंज कर सकते हैं अगर हम चाहिए तो। यहाँ से अगर मैं इसको ब्लू पिक्चर को एज ब्लैक एंड वाइट भी करना चाहूँ तो यहाँ मैं कर सकता हूँ। आर्टिस्टिक इफेक्ट के लिए हम यहाँ से डिफरेंट तरह के उस पिक्चर पे इफ़ेक्ट्स भी लगा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये देख सकते हैं कि डिफरेंट तरह के इफ़ेक्ट्स भी यहाँ पे पिक्चर पे लग जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट जो हमारा है वो है पिक्चर स्टाइल। तो यहाँ से हम पिक्चर के लिए डिफरेंट तरह के स्टाइल्स भी मौजूद हैं कि हम उस अपने उस पिक्चर पे डिफरेंट तरह के स्टाइल्स भी अप्लाई कर सकते हैं अगर हमें चाहिए तो, ठीक है। तो हम यहाँ से डिफरेंट तरह के स्टाइल्स भी अप्लाई कर सकते हैं अपनी फ़ोटो पे। मैं इसको फ़िलहाल के लिए डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम अपनी पिक्चर के बॉर्डर भी लगा सकते हैं और बॉर्डर जो है वो हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट तरह के कलर्स हो जाते हैं। अभी तक जो बॉर्डर है वो बहुत नैरो है तो आपको सही नज़र नहीं आ रहा। तो यहाँ पे जब उसकी हम वेटेज है, मतलब कि जो उसकी बॉर्डर की वेट है उसको हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। लेट्स मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ इतना, और यहाँ से मैं इसके अगर कलर को भी चेंजिंग चाहूँ तो यहाँ से मैं उसके कलर की भी चेंजिंग कर सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे अपने जो है उसके पिक्चर के इफेक्ट पे जाऊँ तो यहाँ पे प्रीसेट्स हमारे पास डिफरेंट तरह के प्रीसेट्स अवेलेबल हैं कि हम अपनी इस फ़ोटो के लिए डिफरेंट तरह के प्रीसेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये हमारे पास डिफरेंट तरह के इफ़ेक्ट्स वगैरह मौजूद हैं कि हमने इसको डिफरेंट 3D rotations वगैरह भी अपनी फ़ोटो के लिए दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ से उसकी पोजीशन को भी चेंज कर सकते हैं कि जो हमारे पास टेक्स्ट है टेक्स्ट को वो डिस्टर्ब ना करे, तो उसके लिए हम इसको डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। Let's suppose अगर मैं सेंटर लाइन करता हूँ तो अगर मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ तो जैसे इसको मैं अप लेके आता हूँ तो जो हमारे पास टेक्स्ट होगा वो टेक्स्ट को डिस्टर्ब नहीं कर रहा। जैसे हम पिक्चर को आगे लेके जा रहे हैं तो वो जो टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिक ही अपनी जगह नीचे अलाइन कर रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये देख सकते हैं कि ये टेक्स्ट को बिल्कुल भी इफ़ेक्ट नहीं कर रहा। अगर मैं इसको नीचे लेके आता हूँ तो टेक्स्ट अपनी डिफ़ॉल्ट जो भी उसकी थी वो उसमें चेंज आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से उसके बाद अगर हम और इसके यहाँ पे चेंज करें तो हम वार्प टेक्स्ट पे ये आ सकते हैं कि जो हमारे पास अब यहाँ पे अगर मैं बिहाइंड the text use करता हूँ तो जो हमारे जो टेक्स्ट है वो पिक्चर के फ्रंट पे आ जाएगा और जो हमारी पिक्चर होगी वो टेक्स्ट के बिहाइंड चली जाएगी। तो यहाँ से हम डिफरेंट तरह के ऑप्शंस का मतलब हम इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट भी कर सकते हैं, टॉप एंड बॉटम जिस तरह हमें चाहिए तो हम उस लिहाज से इन लाइन अगर विद टेक्स्ट करें तो हमारा जो भी इन लाइन है तो वो टेक्स्ट के हिसाब से चेंजिंग होगी। अगर let's suppose अगर मैं इसको यहाँ पे लेके आता हूँ तो जो दरमियान में जगह होगी वो ऊपर वाला टेक्स्ट ऊपर चला जाएगा, पिक्चर के नीचे वाला पिक्चर के नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम अपने हिसाब से जिस तरह की हमें चाहिए होती है हम उस लिहाज से इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको सिंपली यहाँ पे लेफ़्ट लाइन पोजीशन पे रखता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन हमारे पास मौजूद है क्रॉप का, कि हम अपनी जो फ़ोटो है let's suppose अगर हम उसको कभी कभार कॉपी करते हैं तो वो बहुत बड़ी फ़ोटो होती है, तो हम यहाँ से उसको अपने हिसाब से जितना हमें चाहिए हम उसको क्रॉप करने के बाद यहाँ पे हम सिंपली क्लिक कर देते हैं, वो हमारे पास क्रॉप हो जाती है। तो उसका जो साइज़ है हम उसको यहाँ से मैनुअली भी चेंज कर सकते हैं। Let's suppose अगर मुझसे उसकी हाइट जो है वो मुझे उसकी हाइट कम करनी है तो मैं यहाँ से हाइट कम कर सकता हूँ। अगर मुझे विड्थ कम करनी है, विड्थ ज़्यादा करनी है तो मैं यहाँ से उसके जो साइज़ है उसको मैं मैनुअली भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मुझे इस टेक्स्ट का साइज़, ये जो हमारे पास फ़ोटो है इसका साइज़ मुझे कम करना है कि मेरे पास अगर टेक्स्ट ही इतना है और उसके साथ ही मुझे फ़ोटो अलाइन करनी है तो मैं इस तरह जितना मेरे पास टेक्स्ट है मैं उसको उस हिसाब से अपनी फ़ोटो को अलाइन कर लूँगा, ठीक है। तो इस तरह हम फ़ोटो को चेंज कर सकते हैं। अब सेकंड बात आती है हमारे पास यहाँ पे इंसर्ट पे, जो मैंने आपको कहा था कि मैं टेबल की जो भी फॉर्मेटिंग है वो मैं आपको आगे जाके समझाऊंगा। तो यहाँ पे ये हमारे पास टेबल है। अब इसकी अलाइनमेंट किस तरह की, अगर हमने टेबल ड्रॉ करना है तो यहाँ से मैं एक न्यू टेबल ड्रॉ कर सकता हूँ। अगर मुझे कोई ना कोई इरेज करना है, let's suppose अगर मुझे ये वाला जो बॉक्स है इसको मैंने जो रिमूव करना है तो इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो वो रिमूव हो जाएगा। ये इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये हमारे पास रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो वो जो लाइंस होंगी वो सिंपली हमारे पास रिमूव होना शुरू हो जाएंगी अगर हमें चाहिए तो। उसके बाद यहाँ से अगर हम डिलीट पे आएँ तो यहाँ से हमारे पास डिफरेंट तरह के डिलीट के ऑप्शन मौजूद हैं कि हमें कोई ना कोई सेल डिलीट करना है कि जो शिफ्ट सेल लेफ़्ट है, मतलब उसके लेफ़्ट वाला शेल्स, उसके अप वाला, या इंटायर रो इंटायर कॉलम, जिस हिसाब से हमें डिलीट करना है उस हिसाब से हम उस सेल्स को डिलीट कर सकते हैं। Let's suppose अगर मुझे इंटायर रो डिलीट करनी है तो मेरा जो कर्सर था वो फ्रंट पे फर्स्ट पे है। अब यहाँ पे ये चेक कर सकते हैं कि वो फ्रंट फर्स्ट रो में है, तो अब यहाँ पे वो क्या करेगा, वो फर्स्ट रो को सिंपली कंप्लीट जो बॉटम वाला लेयर है वो कंप्लीट उसको डिलीट कर देगा, ठीक है। उसके बाद अगर मुझे यहाँ से डिलीट टेबल करना है तो यहाँ से मैं कंप्लीट टेबल को भी डिलीट कर सकता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ से एक दोबारा एक टेबल को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से अगर मुझे चाहिए कि मैं टेबल के अबव साइड पे कोई एक अनदर टेबल, मतलब एक पूरा रो अगर इंसर्ट करना चाहूँ तो यहाँ मैं पूरी रो इंसर्ट कर सकता हूँ। अगर मुझे बिलो इंसर्ट करनी है तो मैं उसकी बिलो इंसर्ट कर सकता हूँ। अगर मुझे लेफ़्ट पे एक टेबल इंसर्ट करना है उतना तो मैं लेफ़्ट पे कर सकता हूँ, और मुझे उतना राइट पे कन्वर्ट चाहिए तो मैं उतना राइट पे कन्वर्ट कर दूँगा। तो अगर मुझे चाहिए कि अब मैं जो मेरा टेबल है उसकी जो फर्स्ट जितना भी टेबल है, ये जो भी हमें सेल्स हैं उनको मुझे मर्ज करना है और उनको एक सेल में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे मर्ज सेल पे क्लिक करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद तो वो जितना मेरे सेलेक्टेड एरिया होगा वो हमारे पास एक टेबल में मतलब एक सेल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर मुझे इसको स्प्लिट करना है तो मैं यहाँ पे स्प्लिट सेल्स पे क्लिक करूँगा, तो यहाँ पे मैं उसको डिफरेंट कॉलम और रोज़ में स्प्लिट भी कर सकता हूँ। उसके बाद मैं टेबल एक टेबल है उसको भी मैं डिफरेंट टेबल्स में स्प्लिट कर सकता हूँ अगर मुझे चाहिए तो, ठीक है। बट मुझे अभी उस ऑप्शन की ज़रूरत नहीं है तो मैं उसको यूज़ नहीं करूँगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है ऑटो फिट का, कि ऑटो फिट हम कंटेंट के हिसाब से टेबल को फिट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे टेबल में कोई कंटेंट मौजूद नहीं है तो वो उतने ही साइज़ का था। अगर इसमें मैं टेक्स्ट फिट करना मतलब इंसर्ट करना शुरू कर दूँ, लेट्स मैं रैंडम ही कोई बटन क्लिक कर रहा हूँ तो उस हिसाब से वो जो टेक्स्ट का हमारे टेबल का साइज़ है वो इंक्रीज़ कर रहा है। तो अगर इसको मैं ऑटो फिट विंडो कर दूँ तो वो हमारे जो पेज है पेज के हिसाब से उस पेज जो टेबल है उसको फिट कर देगा, ठीक है। यहाँ से मैं उसकी हाइट और विड्थ को भी चेंज कर सकता हूँ और यहाँ पे इसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है उसको भी मैं चेंज कर देता हूँ, ठीक है। अब और अगर हम चाहते हैं कि टेबल की जो हमारे पास हाइट है हम इसको अगर इंक्रीज़ करना चाहते हैं, मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं कि जो टेबल की जगह है वो इंक्रीज़ हो गई है। तो अगर इसको मैं कम करना चाहूँ तो मैं यहाँ से इसको कम कर सकता हूँ। सेम मैं हर लाइन के साथ भी कर सकता हूँ। उसके बाद अगर मुझे यहाँ पे जो टेबल का कॉलम है उसको कम या ज़्यादा कॉलम की विड्थ को या हाइट को करना है तो मैं यहाँ से मैं वो कर सकता हूँ, ठीक है। अब let's suppose मैं आपको सबसे पहले अलाइनमेंट को बता देता हूँ। अभी हमारे पे मेरा एक टेक्स्ट मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको डिफरेंट अगर मैं यहाँ पे दरमियान में लेके आऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मेरा जो भी टेक्स्ट सेलेक्टेड है वो जितनी भी टेबल की साइज़ है उसके वो दरमियान में फिट आ चुका है। अगर मैं इसको लेफ्ट अलाइन कर दूँ, जैसे हमने पहले टेक्स्ट का अलाइनमेंट चेक किया था वो सेम यही काम है, ठीक है। उसके बाद जो टेक्स्ट की डायरेक्शन है वो भी हम यहाँ से देख सकते हैं कि वो हॉरिजॉन्टल चाहिए तो हमें हॉरिजॉन्टल मिल सकती है, अगर हमें डायगोनली चाहिए तो हम डायगोनली। और उसके बाद यहाँ पे सेल के मार्जिन, जिस तरह हमें पेज मार्जिन था वो भी सेम इसी तरह है कि हम उसको चेंज कर सकते हैं। तो ये हमारे पास एक टेबल की जो भी हमारे पास डिफरेंट लेआउट है वो है। तो अगर अब हम डिज़ाइन पे क्लिक करें तो यहाँ पे हम टेबल के डिफरेंट तरह के हमारे पास डिज़ाइन मौजूद हैं। तो यहाँ पे अगर हम टेबल स्टाइल की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास डिफरेंट किस्म के टेबल स्टाइल मौजूद हैं। तो हम अपनी डॉक्यूमेंट के हिसाब से हमें जो भी स्टाइल्स चाहिए हम उसको स्टाइल्स को यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हमारे पास प्लेन टेबल है जो कि ज़्यादातर यूज़ भी होता है क्योंकि ये एक सिंपल और डिसेंट लुक प्रोवाइड करता है। तो यहाँ से हम इनको सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास ग्रिड टेबल्स मौजूद हैं तो हम इनको भी एक यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हम मॉडिफाइड टेबल स्टाइल तो हम यहाँ से अपने हिसाब से भी टेबल के स्टाइल्स को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें शेडिंग है कि हम जो भी टेबल का सिलेक्टेड हमारे पास सेल है उसके हम कलर वगैरह को भी शेड कर सकते हैं। उसके बाद हमें उसके जो बॉर्डर्स हैं उसको भी हम चेंज कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो जो हमने यहाँ पे स्टाइल सेलेक्ट किया था उस हिसाब से वो यहाँ पे इसको चेंज कर देगा। मैं इस पे ऊपर क्लिक करूँ। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास स्टाइल बॉर्डर्स हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास बॉर्डर हैं कि हमें जो बॉर्डर हैं वो कितने थिक चाहिए और किस हिसाब से चाहिए। अब let's suppose मैंने यहाँ पे ये सिलेक्ट किया हुआ, तो अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो उस हिसाब से हमारे पास कन्वर्ट होके आ जाएगा और यहाँ पे हम उसके साइज़ को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अगर मैंने 6 pt किया और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे वो उतना ही बड़ा टेक्स्ट शो हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन है बॉर्डर का, कि हमारे पास जो पूरा टेबल है उसके जो बॉर्डर्स हैं वो किस तरह हो गए, कि हमारे पास जो उसका जो लेफ्ट बॉर्डर हो ओनली, राइट बॉर्डर ओनली हो, या उसका कोई बॉर्डर ना हो, या उसके तमाम बॉर्डर हो, आउटसाइड the border हो, तो हम इस तरह से उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ से बॉर्डर प्रिंटर भी कर सकते हैं कि हम जस्ट सिंपली क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो बॉर्डर है वो क्रिएट होना शुरू हो जाएगा, जो भी हमने यहाँ से उसकी स्टाइलिंग की होगी। ठीक है, तो यहाँ से यह मैंने टेबल की तमाम जो भी फॉर्मेटिंग वगैरह है वो मैंने आपको यहाँ से समझा दी है। ठीक है, तो उसके बाद हम यहाँ से मैं नीचे आ जाता हूँ इस टेबल के बाहर। उसके बाद हमारे पास डिज़ाइन इंसर्ट में और चीज़ें मौजूद थी, लाइक शेप्स वगैरह मौजूद थी। शेप्स का भी सेम जैसे मैंने आपको टेबल का समझाया है सेम उसी तरह ही है। अगर हम उसकी फॉर्मेटिंग की बात करें तो यहाँ से हम उसकी फॉर्मेटिंग में कलर्स वगैरह को चेंज कर सकते हैं, उसकी शेप में हम कलर्स वगैरह को फिलअप कर सकते हैं उस शेप के लिहाज से, उसकी आउटलाइन को हम चेंज कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। उसके बाद आउटलाइन के बाद हम यहाँ पे उसके इफ़ेक्ट्स वगैरह पे भी अप्लाई कर सकते हैं, जिस तरह हम अपनी पिक्चर के इफ़ेक्ट्स लगा सकते हैं। उसके बाद हम उसके अंदर अगर हम टेक्स्ट को चेक करें तो उसको हम टेक्स्ट वगैरह को भी इसके अंदर इंसर्ट करने के बाद उसको अलाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास एक शेप का मौजूद है। इसी तरह सेम हम चार्ट की भी चेंज कर सकते हैं। तो अगर हमने स्क्रीन क्लिपिंग करनी है, let's suppose अब मैं यहाँ से कोई ना कोई, अब ये देखें ये मेरे पास सेलेक्ट हो चुका है, तो अगर मुझे चाहिए कि हाँ भाई मुझे इतना स्क्रीनशॉट लेना है तो मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया, तो वो जो मैंने स्क्रीनशॉट लिया था वो सिंपली तौर पे मेरे पास यहाँ पे पिक्चर की सूरत में आ चुका है। तो इसको फिर हम जिस तरह पिक्चर को हम फॉर्मेट करते हैं तो उसको हम उस तरह से फॉर्मेट करने के बाद यूज़ कर सकते हैं। तो एट the last मैं आपको कुछ कवर पेजेस यहाँ पे शो कर रहा हूँ। कवर पेजेस के बाद कुछ मैं डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे स्क्रॉल कर रहा हूँ, तो आप उनको चेक कर सकते हैं कि आप इस तरह चेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। काफ़ी लेंथी वीडियो हो चुकी है क्योंकि इसमें मैं आपको कंप्लीट word की बेसिक्स के बारे में बताया है। तो अगर आप मुझे एक्सेल की बेसिक भी अगर आप जानना चाहते हैं या पावर पॉइंट की बेसिक्स जानना चाहते हैं, किसी और सॉफ्टवेयर की बेसिक्स जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। तो उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको इस वीडियो में कौन सा पार्ट समझ नहीं आया या आप इसमें क्या क्या नेक्स्ट वीडियो में क्या आप इम्प्रूवमेंट चाहते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.